हेलो दोस्तों, welcome back. आज भी आपकी पसंदीदा Serial killing की मूवी लाया हूँ। थोड़ी अलग है मगर मज़ेदार है, तो चलो इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। मगर इसके पहले आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। अब हमारी मुलाकात अगले साल ही होगी। शीम 65 साल का है। वह अरिडाॅन्ग नामके टाउन में रहता है। इस शहर में उसकी खुद की कई प्रॉपर्टीज है। एक बड़ी बिल्डिंग का वो ओनर है। बिल्डिंग की एक रूम में वो रहता है और बाकी की रूम्स उसने रेंट पे दी है। उसने अपनी पूरी जिंदगी इस शहर में गुजारी है, तो वह शहर में रहने वाले सभी लोगों को जानता है। शीम अकेला रहता है। पेशे से वह लॉकस्मिथ है, यानी चाबियां बनाने वाला है। शीम के कई किराएदारों में से एक किराएदार है चोई। चोई का कई दिनों से किराया बाकी है, तो शीम आए दिन उससे किराया मांगता रहता है। बीमारी की वजह से चोई कुछ दिनों से काम पे जा नहीं पाया, तो वह किराया भी नहीं दे पा रहा है। चोई का लड़का अमेरिका में काम करता है। शीम को लगता है कि चोई को कम से कम इतने तो पैसे कमाने चाहिए जिससे वो अपना गुजारा कर सके, मगर चोई आए दिन किसी लंगर में खाना खा के अपना गुजारा कर रहा है, जिससे शीम उस पर गुस्सा होता है। सिर्फ चोई ही नहीं बल्कि शीम के अपार्टमेंट में रहने वाली जियोनी का भी किराया बाकी है, तो वह भी शीम से भागती फिरती है। शीम मनी मन में 60 साल की यूना को चाहता है। यूना एक सैंडविच कैफे चलाती है। वह शॉप भी शीम का ही है, मतलब यूना भी उसकी किराएदार है। तो ऐसे में एक दिन पुलिस को पीटर नाम के एक बूढ़े आदमी की लाश नदी किनारे मिलती है। पुलिस को लग रहा है कि शराब की नशे में पीटर ब्रिज से नीचे गिरा होगा। पीटर की लाश को देख के शीम पुलिस ऑफिसर डिलो से कहता है कि ये लोग घर में क्यों नहीं मरते, ऐसे बाहर मर के ये लोग इस शहर की प्रॉपर्टी का रेट खराब कर रहे हैं। तभी अगले दिन पुलिस को और एक बूढ़े आदमी की लाश मिलती है जिसका नाम जॉर्ज है, जो अपने बेसमेंट में कई दिनों से मरा पड़ा था। लॉक तोड़ने के लिए शीम को ही बुलाया जाता है। पुलिस को लगता है जॉर्ज की घर में गिरने से मौत हुई है। शीम डिलो से कहता है कि अच्छा हुआ जॉर्ज मर गया, शराब पी के सबको तंग करता था। वहां से शीम एक आदमी के घर की चाबी बनाने जाता है। वहां से लौटते वक्त वह यूना के कैफे जाता है। यूना के हिसाब से शीम एक दयालु इंसान है, क्योंकि उसने कई सालों से शॉप का रेंट नहीं बढ़ाया, तो वह भी शीम का रिस्पेक्ट करती है। वह जब भी उसके कैफे आता है वो उसे सैंडविच खिलाए बगैर नहीं छोड़ती। तो आज भी जब वह यूना के शॉप में सैंडविच खा रहा होता है कि तभी यूना की नज़र एक बूढ़े कपल पे जाती है जो शहर में नए हैं। वाइफ पैरालाइज होने की वजह से व्हीलचेयर पे है। यूना शीम से कहती है कि डॉक्टर जोंग अपनी वाइफ से कितना प्यार करते हैं, पैरालाइज होने के बावजूद उसका कितना ख्याल रखते हैं। मगर शीम को डॉक्टर जोंग पे तरस आ रहा है। उसे लगता है वाइफ की वजह से डॉक्टर की जिंदगी नरक बन गई है। रात को शीम अपनी बिल्डिंग लौटता है तो फिर से रेंट की बात करने चोई के घर जाता है। तो वह देखता है टिपॉय पे काफी खाने की चीजें लगाई गई है। तभी चोई बाहर से लौटता है तो उसके हाथ में शराब की बोतल होती है। वह देख के शीम बहुत गुस्सा होता है। चोई के पास किराया देने के लिए पैसे नहीं और ये सब ऐश करने के लिए पैसे है। चोई कहता है कि वो आज खुश है, उसके लड़के ने उसे अमेरिका बुलाया है। तो अब चोई शीम को शराब पीने अपने साथ बिठाता है। वो शीम को बताता है कि आज जो दो बूढ़े लोगों की लाशें मिली है वो एक्सीडेंट नहीं बल्कि मर्डर है। चोई बताता है कि वो पीटर और जॉर्ज दोनों को जानता था। वो दोनों भी उसके साथ लंगर में खाना खाने आया करते थे। पिछले हफ्ते से जॉर्ज दिखाई नहीं दिया, तो आज पीटर की मौत हुई है।
और एक जॉन नाम का आदमी भी दो दिन से गायब है, उसका भी मर्डर हुआ होगा। शिम उसका मजाक उड़ाता है। तो अब चोई उसे बताता है कि 30 साल पहले इसी तरह के तेरह मर्डर हुए थे। सभी मर्डर अकेले रहने वाले बूढ़े आदमियों के थे। उस वक्त एक लड़की भी गायब हुई थी। ये सब मर्डर चेनॉन सिटी के आसपास हुए थे। चोई बताता है कि वह केस हमारे पास ही थी, मगर मर्डरर को हम पकड़ नहीं पाए क्योंकि सभी को वह एक्सीडेंट लग रहे थे, तो केस को क्लोज कर दिया गया। चोई की बातें सुनकर शिम थोड़ा डर जाता है। वो चोई से कहता है कि रोज सुबह वो उसके रूम में आके कंफर्म करे कि वो जिंदा है या नहीं। वह नहीं चाहता उसकी सड़ी हुई लाश पुलिस को मिले। या जियोनी पे भी किसी की नजर है। वो घर आती है तो पता चलता है उसकी रूम में उसकी सहेली योंग भी चोरी छुपे रहती है, जिसका पता शिम को नहीं। जियोनी की रूम से गुजरते हुए शिम जियोनी और उसकी सहेली की बात सुनता है, जिसमें जियोनी अपनी सहेली से कह रही होती है कि उसकी पूरी सैलरी उसकी बीमार माँ की देखभाल में खर्च होती है। वो सुन के शिम इमोशनल होता है और जियोनी का दरवाजा खटखटाए बगैर वहां से चला जाता है। अब काफी रात होती है। अपने रूम में सो रहे चोई की अचानक नींद खुल जाती है। वह आंखें खोलता है तो देखता है उसकी रूम का दरवाजा खुला है। वह जैसे ही दरवाजा बंद करने जाता है, एक अनजान आदमी पीछे से उसके गले में रस्सी का फंदा डाल देता है। अगले दिन सुबह चोई की रूम का दरवाजा खुला देख के शिम अंदर आता है तो देखता है चोई फंदे से लटक रहा है। वह देख के शिम पूरी तरह शॉक हो जाता है। अब पुलिस आती है। चोई की दोस्त शिम पे इल्जाम लगाती है कि शिम चोई को रेंट के लिए टॉर्चर करता था, इसीलिए उसने आत्महत्या की। तो पुलिस ऑफिसर डिलो शिम को शक की नजर से देखने लगता है। अब ये बात उस छोटे से टाउन में फैल जाती है तो शिम की रोज की रेस्टोरेंट वाली भी उसे खाना खिलाने के लिए ना करती है। दूसरे दिन जियोनी शिम से कहती है कि वह रूम छोड़ के जा रही है, तो उसके डिपॉजिट में से उसका रेंट निकाल के बाकी के पैसे वो उसे वापस दे। शिम को लगता है कि वह भी उसे मर्डरर समझ के उसके अपार्टमेंट में रहना नहीं चाहती, मगर जियोनी उससे कहती है कि ऐसी कोई बात नहीं, इस शहर में रह के वह ज़्यादा पैसा कमा नहीं सकती, तो वह बड़े शहर जा रही है। और रही बात चोई के मौत की, तो उसके मन में कभी ये ख्याल भी नहीं आया कि शिम कभी रेंट के लिए अपने किराएदारों को टॉर्चर कर सकता है, जबकि वह चाहता तो कब का उन्हें रूम से निकाल सकता था। वह शिम को दयालु समझती है। उसकी बातें सुनकर शिम इमोशनल होता है। अब वह चोई की रूम में आता है तो एक आदमी उस पर हमला करता है। शिम को समझ में नहीं आता उसी की अपार्टमेंट में आके ये कौन उससे दादागिरी कर रहा है। वो आदमी बताता है कि उसका नाम रायन है। शिम के मुंह से चोई के मौत की खबर सुन के रायन शॉक होता है। अब पता चलता है कि कभी रायन चोई का कलीग था, यानी डिटेक्टिव था। तलाशी लेने पर रायन को चोई का पासपोर्ट और अमेरिका का प्लेन का टिकट मिलता है। वह देख के रायन शिम से कहता है कि चोई सुसाइड कर ही नहीं सकता, वो तो अमेरिका अपने लड़के के पास जाने की तैयारी कर रहा था। या रात को जियोनी घर लौट रही होती है तो एक अनजान आदमी उसका पीछा करने लगता है। जियोनी घर आती है तो देखती है उसकी रूम पार्टनर योंग का किसी ने मर्डर किया है। वो पुलिस को फोन करने मुड़ती है तो किलर उसे दबोच लेता है। उनकी हाथापाई में ठीक नीचे रहने वाले शीम की छत हिलने लगती है। शीम को समझ में नहीं आता इतनी रात जियोनी क्या कर रही है। दूसरे दिन शीम यूना के कैफे जाता है। वहाँ रायन भी बैठा होता है। वह शीम से दोस्ती करने की कोशिश करता है, मगर शीम उससे नाराज है। अब रायन शीम से कहता है कि चोई को पकड़ के अब तक तीन मर्डर हुए हैं और तीनों लोग अकेले रहने वाले बूढ़े थे। लगता है 30 साल पहले का वो Serial killer फिर से एक्टिव हुआ है। चोई को उसके खिलाफ कोई सबूत मिले होंगे, इसीलिए उसने उसे मार डाला। अब रायन शिम से कहता है कि देखना, अब कोई जवान लड़की गायब होगी, जैसे पिछली बार हुआ था। लड़की के बाल लंबे और काले होंगे। उसकी बातें सुनकर शिम को जियोनी की याद आती है। उसे पिछली रात का वाकया याद आता है। वह भागता हुआ जियोनी की रूम की ओर जाता है तो देखता है एक लड़का जबरदस्ती जियोनी के रूम का दरवाजा खोलने की कोशिश कर रहा है। शिम को देख के वो लड़का भागता है। शिम उसका पीछा करता है तो लड़का अपने साथियों को बुलाता है, मगर तभी रायन आके शिम को बचा लेता है। लड़के से रायन को पता चलता है कि जियोनी उनकी दोस्त है, मगर सुबह से वो उनके फोन का जवाब नहीं दे रही थी, तो वह उसके रूम में आए। वह सुन के शिम और रायन दोनों जियोनी के रूम आते हैं, जहां उन्हें जियोनी की रूम पार्टनर योंग का कटा हुआ सर फ्रीजर में रखा मिलता है। वह देख के शिम शॉक होता है। जियोनी का कुछ पता नहीं होता। शिम पुलिस को फोन करने जाता है तो रायन उसे रोकता है। वह शिम से कहता है कि जियोनी की लाश हमें इस रूम में कहीं नहीं मिली, इसका मतलब है किलर उसे अपने साथ ले गया। अगर हम पुलिस को इसमें इन्वॉल्व करेंगे तो हो सकता है डर के मारे किलर जियोनी को मार दे। तो अब रायन शिम से कहता है अब हम दोनों को मिलकर जियोनी को ढूंढना होगा, वो इसी टाउन में कहीं होगी और ये टाउन ज्यादा बड़ा नहीं, तुम टाउन का चप्पा चप्पा जानते हो तो हम उसे ढूंढ लेंगे। शिम तैयार होता है। अब रायन शिम को 30 साल पहले के उस केस के बारे में बताता है कि ये Serial killer बड़ा अकलमंद है। 30 साल पहले वो अकेले रहने वाले बूढ़ों को इस तरह मारा करता था जैसे एक्सीडेंट लगे। आज भी वो बिल्कुल वैसे ही मर्डर कर रहा है। बाद में उसने जवान लड़कियों को अपना शिकार बनाना शुरू किया। मर्डर हुए किसी भी लोगों की फैमिली नहीं थी। मैं और चोई उस केस की तहकीकात कर रहे थे, मगर हमारे हाथ कोई सबूत नहीं लगा। आखिरी लड़की की किडनैपिंग के बाद वो किलर रुक गया, मगर लगता है अब वह फिर से एक्टिव हुआ है। अगर किलर को रोका नहीं गया तो और कई लोग मरेंगे। अब रायन बताता है पिछली केस में सिर्फ एक औरत उस किलर के चंगुल से बच के भागी थी। वो कोई और नहीं बल्कि कैफे वाली यूना है, मगर हादसे की वजह से वो अपनी उस मेमोरी को गंवा चुकी है, तो उससे पूछताछ करने में कोई मतलब नहीं। अब रायन बताता है कि 1988 की उस रात उस किलर तक हम पहुंच गए थे, मगर किलर ने हमारे एक साथी को मार दिया। उसने मुंह पे मास्क लगा के रखा था, तो मैं सिर्फ उसकी आंखें देख पाया, जो मैं कभी नहीं भूल सकता। उस रात वो किलर हमसे बच के भाग गया। रायन शिम को चोई ने बनाई हुई सस्पेक्ट की लिस्ट दिखाता है, जिसमें शिम का भी नाम है, क्योंकि शिम भी नाकारा बुड्ढों से नफरत करता है और उसे पैसे के आगे कुछ नहीं दिखता। ऊपर से शिम चाबी बनाने में भी एक्सपर्ट है। सस्पेक्ट लिस्ट में अपना नाम देख के शिम बहुत गुस्सा होता है और वो वहां से चला जाता है, मगर रायन उसे मना ही लेता है। रायन शिम से कहता है कि मरने के कुछ दिन पहले चोई कई बार अरिडोंग स्टेशन जाया करता था, शायद वहां उसे कुछ शक हुआ है। तभी वहां पे डॉक्टर जोंग अपनी वाइफ के साथ आता है। उसे देख के रायन को कुछ शक होता है, जो शहर में 3 महीने पहले ही आया है और उसके आने के बाद ये किलिंग शुरू हुई है। जोंग वॉलेंटरीली एक मेडिकल कैंप के लिए काम करता है। अब रायन सीधा जाके जोंग के सामने बैठ जाता है और उसे शक की नजर से देखने लगता है।
जोंग उससे कहता है कि तुम्हारे दिमाग में कुछ तो प्रॉब्लम है। तो उस पर रायन उससे कहता है, मैं किलर को उसकी आंखें देख के पहचान जाता हूँ। उनकी बातें सुन के व्हीलचेयर पे बैठी डॉक्टर की वाइफ डर जाती है। यहाँ शिम को स्टेट एजेंट से पता चलता है कि डॉक्टर ने हाल ही में उसके नए घर को अजीब तरह से डेकोरेट किया है, जहाँ एक हिडन रूम भी है जिस पर उसने न जाने क्यों कीमती लॉक लगाया है। रायन शिम को बताता है कि उसे पूरा यकीन है कि ये डॉक्टर जोंग ही वह 30 साल पहले का Serial killer है। दूसरी ओर पुलिस स्टेशन में डीलो को शिम पे शक हो रहा है। तभी किसी अनजान जगह हमें वो किलर दिखाई देता है। वहीं पे जियोनी को एक बेड पे बांध के रखा है। उसे सलाइन के जरिए कोई दवाई दी जा रही है। न जाने किलर के दिमाग में क्या है। यहाँ रायन का डॉक्टर को शक की नजर से देखना शिम को पसंद नहीं। उसे लगता है डॉक्टर काफी दयालु है। रायन उससे कहता है ऐसे ही लोग Serial killer होते हैं। दोनों डॉक्टर के घर पे नजर रखने लगते हैं। अब जैसे ही डॉक्टर जोंग घर के बाहर जाता है, रायन उसका पीछा करने लगता है। तो वह शिम को उसके घर के अंदर तलाशी के लिए भेजता है। शिम अपने ताला खोलने के करतब से मेन घर के अंदर एंट्री करता है। शिम को जोंग के घर में व्हीलचेयर पे बैठी उसकी वाइफ दिखाई देती है। वो उससे कुछ कहने की कोशिश करती है, मगर शिम समझ नहीं पाता। तलाशी लेते वक्त शिम को एक आउट हाउस दिखता है जिस पर कीमती ताला लगा हुआ है। शिम समझ जाता है कि जरूर उस दरवाजे के पीछे कुछ तो है, तो वह उस ताले को तोड़ने की कोशिश करता है। यहाँ रायन जोंग का पीछा कर रहा होता है, मगर मार्केट की भीड़ में जोंग कहीं गुम हो जाता है। यहाँ शिम उस आउट हाउस का ताला तोड़ ही देता है कि वहाँ जोंग पहुंच जाता है। वह शिम को चोर समझता है, मगर शिम उससे कहता है कि वह रूम नंबर 205 की लड़की को ढूंढ रहा है। दरअसल शिम जियोनी को उसके नाम से नहीं बल्कि उसे उसके रूम नंबर से पुकारता है। शिम की बातें सुनकर जोंग उसे वहां से जाने कहता है, जिसका शिम को ताज्जुब होता है। जो आदमी थोड़ी देर पहले पुलिस को बुलाने की बातें कर रहा था वो उसे जाने बोल रहा है। तो अब शिम भी अड़ जाता है कि वह दरवाजे के अंदर जाके देखना चाहता है। अब जब जोंग शिम को रोकने जाता है तो रायन वहां पहुंचता है और रिवॉल्वर जोंग के ऊपर तान देता है। अब जब दरवाजा खोल के तीनों अंदर आते हैं तो उन्हें अंदर अफीम के झाड़ लगाए नजर आते हैं। जोंग दोनों को रिक्वेस्ट करता है कि वो इसके बारे में पुलिस को ना बताए। उसने वह झाड़ उसकी बीमार वाइफ की दवाई बनाने के लिए उगाए हैं, मगर रायन का शक कम नहीं होता। उसे वहां पड़ा एक मास्क दिखाई देता है, तो अब वह जोंग को मुंह पे मास्क लगाने बोलता है, क्योंकि 30 साल पहले के उस किलर की आंखें अभी भी रायन के दिमाग में बसी है। अब जैसे ही जोंग मास्क पहनता है, जोंग की आंखें देख के रायन के चेहरे पे खुशी की लहर दौड़ती है। वो कंफर्म होता है कि डॉक्टर जोंग ही वो Serial killer है। वो जोंग पे गोली चलाता है, मगर पता चलता है वो टॉय गन है, उसमें बुलेट्स नहीं। रायन की इस हरकत से शिम भी हैरान होता है। अब जोंग के कहने पे वह रायन की तलाशी लेता है तो उसे रायन के गले में लटकता एक असाइलम का बैच मिलता है, जिससे पता चलता है रायन एक अल्जाइमर का पेशेंट है जो कुछ दिन पहले असाइलम से भागा था।
अब हॉस्पिटल के लोग आके रायन को अपने साथ लेके जाते हैं। रायन का बेटा भी पुलिस ऑफिसर निकलता है। शिम जोंग से माफी मांगता है कि एक पागल की बातों में आके उसने उस पर शक किया। वो जोंग को प्रॉमिस करता है कि वह उसकी अफीम की खेती के बारे में किसी को कुछ नहीं बताएगा। जोंग भी उससे कहता है कि अगर उसे जीवनी के बारे में कुछ पता चला तो वो उसे बताएगा। अब शिम अपनी पुरानी जिंदगी में वापस लौटता है, मगर इस तरह जीवनी का गायब होना उसे आराम से बैठने नहीं देता। या डिलो भी चोई की मौत की तहकीकात करते हुए उस चर्च पहुंचता है जहां हर हफ्ते लंगर का खाना खिलाया जाता है। फादर से डिलो को पता चलता है कि जॉन नाम का एक बूढ़ा भी पिछले हफ्ते से लंगर में आ नहीं रहा। दूसरी ओर शिम को चोई की बातें याद आती है कि जॉन नाम का एक बूढ़ा भी गायब है। तो अब वह जॉन के झोपड़े में पहुंचता है जहां उसे जॉन की छत से लटकती लाश दिखाई देती है। तो उसके मरे हुए डॉग के पास एक चाबी गिरी हुई मिलती है। वह चाबी देख के शिम तुरंत समझ जाता है कि वह चाबी उसी ने कुछ दिन पहले बनाई थी। उसे ये भी याद आता है कि उस दिन उस आदमी की पैंट किसी जानवर के काटने से फटी थी। तो अब शिम उस आदमी के घर पहुंचता है। अंदर एक दीवार पे शहर के बूढ़े लोगों की डिटेल्स लगाई होती है, जिसमें शिम की भी डिटेल्स है। मतलब मर्डरर का अगला टारगेट शिम था। अब जब वह ड्रॉवर खोलता है तो अंदर उसे मरे हुए उन बुड्ढों के फोटोज दिखाई देते हैं। वह समझ जाता है कि वह Serial killer का घर है। तभी वहां पे डिलो आके शिम पे शक करता है। डिलो को ड्रॉवर में उस किलर का आईडी कार्ड मिलता है, जिससे पता चलता है उस लड़के का नाम बोनी है, जो अरिडाॅन्ग स्टेशन पे काम करता है। दोनों वहां पहुंचते हैं। डिलो स्टेशन मास्टर से बात करने जाता है तो शिम सिग्नल रूम में जाता है, जहां बोनी बैठा होता है। शिम बोनी से कहता है कि वो जान चुका है वो Serial killer है। अब दोनों में हाथापाई शुरू होती है। बोनी आसानी से शिम पे ओवर पावर होता है कि तभी डिलो भी वहां पहुंचता है। बोनी उसे भी मार के वहां से भागता है तो शिम उसका पीछा करने लगता है, मगर भागते हुए बोनी को एक कार उड़ा देती है और स्पीड में चली जाती है। बोनी वहीं पे दम तोड़ देता है। अब पुलिस प्रेस कॉन्फ्रेंस में डिक्लेयर करती है कि बूढ़ों और लड़कियों को मारने वाला किलर मर चुका है। पुलिस बताती है कि बोनी को लग रहा था ओल्ड जनरेशन की वजह से यंग जनरेशन सफर कर रही है, तो वो बूढ़ों से नफरत करने लगा था। न्यूज देख के सब जान जाते हैं कि शिम किलर नहीं था, खामखा उन्होंने उसे जलील किया। टीवी पे ये खबर देख के यूना डिस्टर्ब होती है। तभी हमें बेसमेंट में बंदी जियोनी दिखाई देती है और पास ही खड़ा वह अनजान आदमी भी। अगर बोनी Serial killer था तो ये कौन है? अब यह अनजान आदमी जियोनी की सलाइन में कोई मेडिसिन इंजेक्ट करता है। बोनी के पकड़े जाने के बाद भी जब जियोनी का कुछ पता नहीं चलता तो शिम पुलिस स्टेशन जाता है। वो उन्हें बताता है कि बोनी उस 30 साल पहले के Serial killer को कॉपी कर रहा था, मगर वो पुराना असली Serial killer अभी भी आजाद है। बोनी सिर्फ बूढ़ों को मारता था, मगर योंग के मर्डर का क्या और जियोनी कहाँ है? मगर पुलिस शिम का मजाक उड़ाती है। तो अब शिम यूना के पास पहुंचता है, क्योंकि रायन के हिसाब से वही एक है जो असली Serial killer को देख चुकी है।
शीम यूना को रिक्वेस्ट करता है कि वो उसे उस किलर के बारे में कुछ बताए, क्योंकि जियोनी की जान खतरे में है। यूना बताती है कि मैंने किलर का चेहरा तो नहीं देखा, मगर जब उसने मेरे पैर को छुआ तो मुझे ऐसा लगा उसके एक हाथ में छह उंगलियां है। अब शिम रायन को मिलने हॉस्पिटल जाता है, मगर अल्जाइमर की वजह से रायन उसे पहचानता नहीं, तो शिम उसे अपनी पहचान चोई के नाम से कराता है, जो कभी उसके साथ काम करता था। शिम फिर से रायन की मेमोरी को ट्रिगर करता है कि उन्हें उस पुराने Serial killer को पकड़ना है। शिम उससे पूछता है कि क्या वो उस वक्त किसी ऐसे आदमी को जानता था जिसे छह उंगलियां थी, मगर रायन एक ही बात बड़बड़ाता है कि जोंग ही किलर है। तभी शिम को स्ट्राइक होता है कि जब वो उस दिन जोंग के घर में घुसे थे तो जोंग ने कहा था कि वह नहीं जानता जियोनी कहाँ है। हालांकि उसने जोंग के सामने कभी जियोनी का नाम नहीं लिया। वो तो जियोनी को रूम नंबर 205 कह के पुकारता आया है, तो डॉक्टर जोंग को कैसे पता चला 205 वाली लड़की का नाम जियोनी है। अब शिम जोंग की घर की ओर निकलता है। जोंग उसे देख के सरप्राइज होता है। शिम बीमारी का बहाना बनाता है। अब जब जोंग शिम की नब्ज देखने लगता है कि तभी शिम की नजर उसके अंगूठे की ओर जाती है जिस पर सर्जरी का निशान है। वह सीधा जोंग से पूछता है कि क्या उसने अपनी छठी उंगली कटवा दी। शिम की बातें सुनकर जोंग शौक होता है। शिम जोंग से पूछता है कि जियोनी कहाँ है। जोंग समझ जाता है कि शिम को उसके बारे में यूना से पता चला है। अब जोंग मान जाता है कि वो वही 30 साल पहले का Serial killer है, मगर इसके पहले कि शिम उस पर हमला करे, जोंग शिम के सर पे पत्थर मार के उसे बेहोश करता है। अब जोंग उसे भी अपने सीक्रेट बेसमेंट में लेके आता है जहां जियोनी को बांध के रखा है। जियोनी को देख के शिम खुश होता है। जोंग शिम को बताता है कि वह जियोनी को अफीम से बनी एक दवाई देते आ रहा है जिससे जल्दी ही उसकी भी हालत उसकी वाइफ की जैसी हो जाएगी। जोंग बताता है कि वह इस तरह का साइको है जिसे अपना अकेलापन भी दूर करना है और वह ये भी नहीं चाहता कि कोई उसकी ज़िंदगी में इंटरफेयर करे, इसलिए 30 साल पहले उसने उस औरत को किडनैप किया, उस पर अफीम मेडिसिन का एक्सपेरिमेंट करके उसे अपनी वाइफ बना के रखा, मगर अब वह उसे उकता गया है। अब वह जियोनी को अपनी वाइफ बनाएगा। जियोनी व्हीलचेयर में उसकी वाइफ की जगह लेगी। वह लंबे काले बालों वाली लड़कियों से हमेशा ऑब्सेस रहा है। जोंग बताता है कि बोनी मुझे कॉपी करने लगा था, वह अकेले बूढ़ों को मारने लगा। उस रात वो तुम्हें मारने आ रहा था तो उसने जियोनी के रूम में मुझे देख लिया। हम दोनों का एक दूसरे से सामना हुआ, मगर एक Serial killer दूसरे Serial killer को कभी नहीं मारता, तो वह चला गया। मगर उसने मेरा चेहरा देखा था तो मैंने भी उस पर नजर रखी। उस रात जब वह तुम्हारे हाथ लगने वाला था कि मैंने उसे अपनी कार से कुचल दिया, क्योंकि वह तुम्हारे हाथ लगता तो मेरा राज खुल जाता। बेचारा नौसिखा था तो मैं एक्सपीरियंस। अब जब जोंग अपनी वाइफ को मारने जाता है कि तभी वहां पे रायन आ जाता है जो हॉस्पिटल से भागा था। अब रायन जोंग को गन पॉइंट पे लेता है, मगर जोंग को लगता है कि रायन के हाथों में आज भी नकली टॉय गन है, तो वह बेफिक्र हो जाता है। मगर रायन गोली चला के उसकी गलतफहमी दूर करता है। एक्चुअली वो गन रायन ने अपने पुलिस ऑफिसर बेटे की चोरी की थी। रायन पागल होने के बावजूद सही था, उसने बराबर जोंग को पहचाना था।
अब जोंग रायन पे एसिड फेंक के उसकी गन नीचे गिरा देता है। दोनों में हाथापाई शुरू होती है। शिम जियोनी को लेके वहां से बाहर निकलता है। यहाँ और एक राज खुलता है कि 30 साल पहले उस रात रायन डर की वजह से अपनी कार से बाहर नहीं निकला। वह बेबस होकर अपने सीनियर को serial killer के हाथों मरते देखता रह गया, जो बात उसने दिल पे लगा ली और उसी एक्सेस सोच में वह अल्जाइमर का शिकार हुआ। अब यह मौका देख के जोंग रायन पे गोली चला के उसे घायल करता है। फिर वह अपनी वाइफ को भी मार देता है। अब वह शिम और जियोनी को ढूंढने बाहर आता है। वह उन्हें ढूंढते ढूंढते एक जंक यार्ड में पहुंचता है, जहां जोंग और शिम के बीच हाथापाई शुरू होती है। अब जब जोंग गन से शिम को मारने जाता ही है कि तभी पीछे से रायन आके उसे बचाता है। अब रायन और शिम दोनों मिलके जोंग को बुरी तरह घायल करते हैं। रायन जोंग को मारने जाता है तो शिम बीच में आके उसे रोकता है। वह रायन से कहता है कि इस साइको किलर के खून से अपने हाथ गंदे मत करो। रायन का Serial killer को पकड़ने का मकसद पूरा हुआ था। जियोनी की भी जान बच गई थी। अब इस Serial killer की न्यूज़ टीवी पे चलती है। शहरवासी राहत की सांस लेते हैं। रायन की याददाश्त भी वापस आती है। वह चोई की ग्रेव पे जाता है और अपने दोस्त को श्रद्धांजलि अर्पित करता है। तो हॉस्पिटल में जियोनी घायल शिम की देखभाल में लग जाती है। उस हालत में भी शिम उससे पूछता है कि वो उसका किराया कब दे रही है। यूना भी शिम का हाल पूछने आती है। दोनों की नज़रों से पता चलता है कि दोनों की सेटिंग हो गई है। मूवी यहाँ खत्म होती है। दोस्तों, एक्सप्लेनेशन कैसे लगा comment में ज़रूर बताना और नए व्यूवर्स को रिक्वेस्ट करूंगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ताकि नई नई मूवी आपके सामने लाने का हमारा जोश बना रहे। फिर मिलेंगे। Thanks for watching.